Welcome back to my channel seam house by Kalpana. आज हम साड़ी से anarkali सूट बनाने वाले हैं, जिसे आप umbrella सूट भी कह सकते हैं। यहाँ पे मैंने पाँच मीटर की बॉर्डर वाली साड़ी ली है। आप देख सकते हो इसका पल्ला अलग कलर का है, तो हम इसे फ्रंट में डिज़ाइनिंग के लिए डालेंगे। तो ये पूरी फाइव मीटर की साड़ी है, बॉर्डर वाली, बिग बॉर्डर। तो हम इसे अलग अलग पहले काट लेंगे, अलग कर देंगे ताकि हम इसे अपने ड्रेस में अटैच कर सकें। और ये छोटी बॉर्डर है, इसे हम दुपट्टे के लिए और ड्रेस के स्लीव्स के लिए भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ब्लाउज़ का ये पार्ट है एक्चुअली, तो इसे मैंने पहले कर अलग कर दिया है। और फिर ये जितनी भी बॉर्डर है ये भी हम काट कर अलग कर देंगे ताकि हम जब सूट सिलेंगे तब उसे अटैच करेंगे राउंड में। और वो किस तरह अटैच करेंगे आपको एंड में आप देख सकते हो। ये सारा लेस और बॉर्डर हमने निकाल दिया है। ये है छोटी वाली बॉर्डर जो हमें दुपट्टे में भी ऐड करने के लिए यूज़ होगा। इस तरह से ये पूरी साड़ी रेडी है। अब हम इस साड़ी में से कली यानी प्लीट्स निकालेंगे और प्लीट्स निकालने के लिए मेजरमेंट सबसे आपको पहले आप जहाँ से ये प्लीट अटैच करने वाले हैं, जैसे आपकी कमर का भाग है, वहाँ से आपको मेजर करना होगा। टोटल हमने दस कलियाँ ली है, फाइव फ्रंट के लिए, फाइव बैक के लिए। आपको अगर घेरा ज़्यादा चाहिए तो आप कलियों को बढ़ा सकते हैं। हमारा यहाँ कली का मेजरमेंट इस तरह है कि हमारा वेस्ट साइज़ थर्टी सिक्स है, thirty six divide by ten कलीस जो हमें थ्री पॉइंट सिक्स मिलता है। उसमें हम एक इंच मार्जिन का डालेंगे तो हमें एक साइड का पैनल का कली का भाग फोर पॉइंट सिक्स का आएगा। और हमने और नीचे जो बॉटम के लिए ब्रॉड वाला है वो आप अपनी मर्ज़ी से कितना भी छोड़ सकते हो, मैंने दस इंच लिया है। तो आपने एक प्लीट ऐसे निकालने के बाद, कली निकालने के बाद उसी तरह से अपने बाकी कलियों को भी काट देना है। तो याद रहे, आ, कलियों को काटते वक्त आप यूँ इस तरह से टर्न करके काटेंगे तो कपड़ा आपका ज़्यादा बचेगा। तो ये मैंने दस कलियाँ निकाल दी है। अब इसे अटैच करने के लिए आपको हमेशा याद रखिए कि पहली जो कली है आपकी सीधी लाइन जो होगी वो एंड में होगी, एंड then cross को फिर से सीधी लाइन अटैच होगी, यानी आड़े को सीधा लाइन और सीधे को आड़ा लाइन अटैच होगा। तो इस तरह से आपका एंड वाला पार्ट भी आपको स्टेट में मिलेगा। तो मैंने पांच कलियाँ यूँ फ्रंट में और पांच बैक में अटैच करके रेडी कर ली है। अब ये अपर पार्ट है, अपर पार्ट के लिए आपको मेजरमेंट कैसे लेना है, ये मैंने फ्रंट और बैक के लिए दो पैनल्स ले लिए हैं। दो इंच मैंने फ्रंट का पार्ट है वो नीचे रखा है, क्योंकि ये इस तरह से कटिंग करने से जो गला पीछे जाने की प्रॉब्लम्स होती है वो कभी नहीं होती। 34 टू 36 साइज़ की मेजरमेंट की कुर्ती है। यहाँ पे शोल्डर सेवन लेंगे। अगर आर्म होल हमें सेवन चाहिए लेकिन हम सिक्स लेंगे क्योंकि हमने बैक में दो इंच ऐड किया है तो वहाँ से हमें एक इंच मिल जाएगा। तो हमने यहाँ पे आर्म होल के लिए एक इंच कम किया है। हमने यहाँ पे अगेन आर्म होल का फ्रंट एंड बैक रेडी करना है इस तरह से ही। चेस्ट का हमने यहाँ पे नाइन इंच लिया है प्लस वन इंच मार्जिन के लिए, यानी total ten inch. Thirty four size की कुर्ती है, थर्टी फोर साइज़ का चेस्ट एरिया है यहाँ पे। यहाँ पे फ्रंट मुझे लेंथ इसकी चाहिए थी थर्टीन इंच, तो हमने थर्टीन पे मार्क कर कर फिर इसे एक्स्ट्रा एक इंच सिलाई के लिए भी बढ़ा दिया है। तो टोटल ये चौदह इंच का हो चुका है, तो एक इंच सिलाई में दब जाएगा नीचे की ओर। अभी हमने आर्म होल के कर्व दे देना है फ्रंट और बैक का, और फिर हमने कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर यानी वेस्ट का मेजरमेंट यहाँ पे आठ इंच है, वन इंच प्लस कर कर नाइन इंच लिया है, और फिर हम इसे अटैच कर देंगे, यानी इन लाइंस को जोड़ देंगे। अब हमने गला बनाना है। फ्रंट गला मुझे पाँच इंच चाहिए और विड्थ हमारे गले की तीन इंच रहेगी। और बैक गला आप बैक भी रख सकते हो या आप डीप भी रख सकते हो, लेकिन अगर हमें फ्रंट गला पाँच इंच चाहिए लेंथ में तो हमें उसे चार इंच लेना पड़ेगा, और बैक गला अगर हमें चार इंच चाहिए तो हमें उसे पाँच इंच लेना होगा। यहाँ पर धीरे धीरे इसलिए बता रही हूँ ताकि आप स्टेप बाय स्टेप इजीली इसे समझ सकें, क्योंकि बिगिनर्स के लिए गला और आर्म होल्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स आती है। ये बहुत सिंपल तरीका है और आसान भी है। इसे आप बना के परफेक्टली वेयर कर सकते हो। अगर आपको मेजरमेंट कम्प्लीटली समझ में आता है, वो चाहे कोई भी साइज़ का हो, तो आप बाकी के साइज़ को भी आप अपने हिसाब से बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बैक गला करीबन मुझे तीन इंच चाहिए था, तो मैंने इसे बढ़ाकर चार इंच कर दिया है, क्योंकि इस तरह से फोल्ड होने पे ये कम हो जाता है। तो अगर आपको जितना भी बैक के लिए लेना है उसे एक इंच ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, और फ्रंट के लिए आपको जितना भी ज़्यादा लेना है, जितना भी इंच लेना है उसे एक इंच कम लेना होगा, क्योंकि हमने पीछे का जो पार्ट है उसे बढ़ा दिया है। अब यहाँ पे हम कटिंग कर लेंगे। तो ये आर्म होल्स की कटिंग आप दोनों पल्लों को, दोनों बैक और फ्रंट को एक ही साथ काट सकते हैं। अब यहाँ पे हमने सबसे पहले बैक गला काटना है।
और उसके बाद यहाँ पे आ, हमने शोल्डर में आ, थोड़ा सा ड्रॉप दे देना है। आप इसे स्किप भी कर सकती हो, लेकिन अगर आप इसे देते हो तो कुर्ती और परफेक्टली सेट हो जाती है। तो हाफ हाफ इंच का स्क्वायर करके क्रॉस मार्क करके आपको कट कर लेना है और फिर यहाँ पे हमने साइड की सारी कटिंग कर लेनी है। अब इतनी कटिंग होने के बाद फिर आपको फ्रंट और बैक पल्ले को अलग कर देना है, क्योंकि अब हमने फ्रंट का गला काटना है। ये हमारा बैक कम्प्लीटली रेडी है। अब हमने फ्रंट में हमारा ये गला जो फ्रंट का आर्म होल है उसे हमें कटिंग करना है, सेकेंड मार्किंग वाला। और गले की कटिंग अब हम करेंगे फ्रंट वाले की। जी, ये हमारा फ्रंट भी अभी तैयार हो चुका है। ये एक्चुअली लाइनिंग थी अंदर के साइड की, तो पहले हमने उस पर कटिंग कर दी है। तो हम अभी फ्रंट का जो मेन हमारा कपड़ा ऊपर आएगा साड़ी का, उसके लिए हमने कपड़ा ले लेना है। जितना हमारा 14 इंच की जितनी हमें लेंथ चाहिए थी उतना प्रॉपर कपड़ा हम निकाल लेंगे। और अब इन कपड़ों से हम लाइनिंग की जो हमने अभी कटिंग की है उस पर रख कर हम कटिंग कर देंगे, तो ये जल्दी से हो जाएगा इस तरह से अगर आप कटिंग करते हो तो। तो ये हमने रख दिया है फ्रंट साइड और इसे इसी तरह से आप काट दें जैसी मेजरमेंट है। और ये बैक साइड है। ये बैक साइड के लिए हमने एक पट्टी लगाई है इसलिए क्योंकि हमें बैक साइड के लिए आधा कपड़ा मिल रहा था, तो हमने उसे जॉइन करके बीच में एक पट्टी लगा दी, तो वो डिज़ाइनिंग भी दिख रही है। तो ये बैक साइड का पार्ट है। अब हमने स्लीव निकालना है बचे हुए कपड़ों में, ताकि मुझे ये हाथ के साइड में बॉर्डर में इतना बड़ा बॉर्डर चाहिए था, तो हमने स्लीव के लिए इस तरह से कटिंग करनी है। अब स्लीव की कटिंग में भी काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स आती है। यहाँ पे मैंने ड्रॉप थ्री इंच का दिया है एंड then जितना भी आपका चेस्ट है, आपका चेस्ट वहाँ पे हमने लिया था टेन इंच, उससे आपको one and half inch minus करके विड्थ लेनी है। तो वो विड्थ क्रॉस में आपको लेनी है एंड then इस तरह से मार्किंग करके आपको कटिंग करनी है। तो हमारी विड्थ साढ़े आठ क्रॉस में आती है, तो वो हमने ले ली थी। और जितना भी आपको बॉटम में ढीला या टाइट चाहिए वो मेजरमेंट से आप लेकर मार्किंग कर सकते हैं।
स्लीव की कटिंग के बाद हमने इतनी कटिंग के बाद अगेन स्लीव के लिए फ्रंट साइड में भी हमने ड्रॉप देना होता है। तो ये कटिंग हो जाने के बाद आपने उसे भी फ्रंट साइड से काटना है। ये रेडी हो चुकी है। अभी हमने पहले सबसे पहले चेक करना है कि सीधी साइड दोनों अंदर की ओर हो और फिर एक साइड से हमने ये कट कर लेना है फ्रंट के लिए। तो ये मार्किंग इसलिए की है क्योंकि ये दोनों साइड आगे के साइड में कुर्ती के लगेंगे। अगर आप लाइनिंग अटैच करना चाहते हैं तो आप इस तरह से लाइटिंग लाइनिंग अटैच करें। मैंने यहाँ पे करीबन कपड़ा लिया है तीन मीटर का और उसे क्रॉस फोल्ड कर दिया है। पहले डबल फोल्ड किया है, देन एक कोन शेप में फोल्ड कर दिया है और हम इसकी umbrella कटिंग करेंगे। हमारा जितना भी कमर एरिया था उतना मेजरमेंट आपको लेना है। हमारी कमर फोर फोल्ड में हमने नौ इंच ली थी, तो हमने यहाँ पे नौ इंच के लिए पहले सबसे पहले ग्यारह इंच पे मैंने मार्क कर दिया है यूँ बॉटम तक, और जब हम इसे राउंड करेंगे तो ये करीबन पूरा नौ इंच आ जाएगा। आप पहले चेक करें आपका जजमेंट है वो उतना परफेक्टली आना चाहिए ताकि अटैचन अटैचमेंट करते वक्त कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर बॉटम में हमने लेंथ हमारे जो मेन फैब्रिक होगा उससे एक या दो इंच कम लेना है और फिर आपने यूँ सर्कल बना देना है प्रॉपरली ऊपर से मेजरमेंट करके। जैसे हमने यहाँ पे करीबन थर्टी एट टू फोर्टी लिया है तो वो राउंड में पूरा उतना ही मार्किंग आना चाहिए। तो अब हम इसे कट कर लेंगे। इस लाइनिंग के फोर फोल्ड फैब्रिक को कट करने के बाद हमने जब इसे ओपन करेंगे तब इसे हम अगेन दो पार्ट्स में कट करेंगे, साइड में कट करके। वो इसलिए क्योंकि जब हमने मेन फैब्रिक जो कलियों वाला है रेडी किया है, ये फ्रंट पार्ट है, तो इसमें एक पार्ट हम लाइनिंग का अटैच करेंगे कुछ इस तरह से बैक साइड में, और इसी तरह बैक पार्ट भी हम रेडी करेंगे। ये फ्रंट पार्ट है और इसी तरह से जो बैक पार्ट रेडी है तो हमने अपर साइड में इसे अटैच कर देना है और बैक साइड के लिए भी दूसरा पार्ट यूं ही अटैच हो जाएगा। अब हमने अटैच करना है हम बॉर्डर जो हमने स्टार्टिंग में अलग कर कर निकाल कर रखी थी, उसे हमने उल्टा इस तरह से रख देना है और पूरे राउंड में स्टिच कर देना है। और जब आप इसे टर्न करेंगे तो ये सीधा हो जाएगा, सीधी साइड में दिखेगा। तो अटैच होने के बाद आपको ये कुछ इस तरह से दिखेगा। हमने इसी साड़ी में पाँच मीटर के साड़ी में दुपट्टा भी निकाला था और बची हुई लेस ऐड कर दी थी। तो ये बहुत खूबसूरत सा कली वाला anarkali umbrella ड्रेस रेडी है। आप पैनल्स बढ़ा कर और घेर वाला भी बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करें। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय.